Rajasthan में बीजेपी की सरकार आते ही कानून व्यवस्था को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं। विधानसभा चुनाव में बीजेपी की जीत के दो दिन भी नहीं बीते और करनी सेना के Sukhdev Singh gogamedi की बदमाशों ने जान ले ली, जिसके बाद से ही राजपूत समाज और करनी सेना में आक्रोश है। मारवाड़ राजपूत महासभा के अध्यक्ष Hanuman Singh Khangta ने तो बीजेपी पर ही गंभीर आरोप लगा दिए हैं। Hanuman Singh Khangta ने क्या कहा है, देखिए इस रिपोर्ट में। Rajasthan में बीजेपी की सरकार आते ही राजधानी में एक बड़ा कांड हुआ। दिन दहाड़े ही जयपुर में राजपूत राष्ट्रीय करनी सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष Sukhdev Singh gogamedi की घर में घुसकर बदमाशों ने जान ले ली। इस वारदात के बाद पूरे प्रदेश भर में राजपूत समाज व करनी सेना आक्रोशित है। जोधपुर राजपूत मारवाड़ महासभा के अध्यक्ष हनुमान सिंह ने भी बीजेपी पर गंभीर आरोप लगा दिए हैं। हनुमान सिंह ने ये कहा है कि श्री राजपूत राष्ट्रीय करनी सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष Sukhdev Singh gogamedi की दिन दहाड़े घर में घुसकर जान ले ली गई। ये दुखद घटना है हमारे राजपूत समाज के लिए। इस घटना को लेकर प्रदेश सहित देश भर के राजपूत समाज व अन्य समाज में आक्रोश है। बड़े दुख के साथ ये कहना पड़ता है कि ये संयोग है या योग है। जब जब Rajasthan में भारतीय जनता पार्टी की सरकार आती है, राजपूत समाज के दबंग नेता की जान जाती है। जैसे 2003 में भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई थी, उस दौरान राजपूत समाज के वीरेंद्र सिंह की असामाजिक तत्वों व बदमाशों ने जान ले ली थी। 2013 में बीजेपी की सरकार आई, उसी दौरान आनंदपाल सिंह का एनकाउंटर हो गया। अब सरकार आते ही श्री राजपूत राष्ट्रीय करनी सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष Sukhdev Singh gogamedi की दिन दहाड़े उनके घर में घुसकर जान ले ली गई। उन्होंने आगे भी कहा कि Sukhdev Singh gogamedi समाज के लिए काम करते थे, गायों के लिए और आमजन के हित के लिए बोलने वाले नेता थे। जिस तरह से उनके घर में घुसकर उनकी जान ली गई है, पता नहीं इसके पीछे कौन है, षड्यंत्र क्या है, कौन कांड के पीछे है। हनुमान सिंह ने आगे भी बयान देते हुए कहा कि हमारी जानकारी में आया है कि जब करनी सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष Sukhdev Singh gogamedi ने सुरक्षा मांगी थी, अगर ऐसा है तो प्रशासन की ओर से उन्हें सुरक्षा क्यों नहीं दी गई। इसमें पुलिस प्रशासन का भी पूरा दोष है, इसकी पूरी जांच होनी चाहिए। इसके पीछे क्या षड्यंत्र है, कौन षड्यंत्रकारी है, जो भी दोषी हैं उनके विरुद्ध सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। जल्द से जल्द पुलिस अगर कार्रवाई नहीं करती है तो राजपूत समाज और अन्य समाजों को साथ लेकर उग्र आंदोलन करेगा, जिसकी जवाबदारी प्रशासन व सरकार की होगी। वहीं राजपूत राष्ट्रीय करनी सेना के सचिव मान सिंह मेड़तिया ने भी बयान दिया। उन्होंने कहा कि इस तरह से दिन दहाड़े घर में घुसकर बदमाशों ने हमारे नेता की जान ली है। इतना समय होने के बाद भी पुलिस के हाथ हथियार तक नहीं पहुंचे हैं। इसको लेकर पूरे समाज व करनी सेना में आक्रोश है। जल्द से जल्द हथियारों को पकड़कर इस कांड का खुलासा किया जाना चाहिए, नहीं तो करनी सेना अन्य लोगों के साथ मिलकर उग्र आंदोलन करेंगे, जिसकी जिम्मेदारी प्रशासन व सरकार की होगी। अब आपको बता दें, Rajasthan बंद भी बुलाया गया है और इसके साथ ही जगह-जगह पर Rajasthan में आंदोलन किया जा रहा है। db live ki report.